हुआ यहां पर होस्पिटिल के बारे में जानकारी लेते हैं यहां पर जो पीशिंस आहे हैं उनसे नहीं जाтом को पन्जाब जिस्टे के आहां रहना हो और लिजे हैं फादर को यहां है क्या प्रॉब्लम इनको मानस की परिशानी थी सन 85 से 85 से और तकरीब एक अतिस साव ये परिशान रहे और तब पिताई ने बोला हजूर पिताई ने कि आप डाक्टर शोगजी से मिलो और दबाई लो तो हम डाक्टर शोगजी से मिले और अभी ये बिल्कुल ठीक है किते सालों से आरों सर मैं तो तकरीब ना रहा हूं कि जादा दो यार हूँ साथ से जब से तकरीब बनाय आ हाई रहा हूँ इन्वाइर्मेंट और सबसे कास बात अधिया है चिसकी जरूरत होता है। सरफ वही देते हैं जिसकी जरूरत होती है। ज्यादा टेस्ट थेवा समय आवे लेकिन यहां ऐसा नहीं होता है। कोई ठगी धोखा या जो कस्तम होता है मरीज होता है उसको गुमरान ही किया जाता है उसको साफ साफ बता दिया जाता है कि आपका ये टीटमेंट होगा जैसे अगर कोई आजरवाय टीटमेंट से ठीक होता है तो उसको वो बता दिया जाता है कि आप आजरवाय टीटमेंट कर बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बाहर से बहुत ज्यादा बढ़ी है और रेट भी कम है और दूसरी बढ़ी बाती है कि टाइम टू टाइम यहां डिबेट मिलती रहती है तोड़ी बहुत ही जो डिसकाउंट गयरा कार्ड बगरा बनते हैं उसका भी जनता को यही अपील करना चाहते हैं कि आप जो बाहर इलाज करवाते हो ज्यादा तर मेडिकली लाइन को वपार बना रखा है मतलब क्या बताएं लफजी नहीं हैं जो बोल के बता सकी और यहां कम से कम आपको यह वैदा तो होगा कि आप की बीमारी का सही रूप की आपको बता जाएगा गुमरा नहीं कियाMart AH तो हमारी तो यही कहना है कि एक बार यहां विज़िर्ड जुड़ करो और डॉक्टर सहवान को मिलो अपरी बीमारी मिताओ और टेस्त वगरह और आपको पता चल जाएगा आप दुबारा कहीं औ बना हुआ है काफी यहां पर जो अलगलग एक्यूपिमेंस हैं सर किसकी वज़ा से मतलब किसने यह इनिशेटिब किया है इस तरी के ऐसा जी यह तो जो गुरू जी है उन्हीं का दिशांदर देश हम कह सकते हैं वरना ऐसी फैसलीटी तो डिली या बड़े-बड़े हॉस्पि इनको बीजिस बना लिया है तो उसे साबसे देखा जाए तो वर्ड में यह नमर वन होगा और चलो हो सकता है फैसलीटी यह और बड़े अस्पिलिटी में हो लेकिन वहां एन्वेस्ट बहुत होगा पैसा बहुत लगेगा उसे जाफ से तो देखा जाए तो यह नमर वानी से जब यह डिरा बना तभी से दीरे दीरे बढ़ता बढ़ता और यह जो कह सकते हैं कि प्रबंद की धांचे ने भी जो किया और सभी सासंगत का से यो कह सकते हैं यो है शास्तराम जी गिनीने स्वेल फिर फोर्स है तो उसका से योग भी और सासंगत का भी है और सबसे बड़ इसे बात तो ये है कि जो ये समाज है इतना दूशित हो चुका है इसे साफ करने के लिए ये मेन चीजे हैं जो गुरू जी जब नाम की दाद देती हैं बताती हैं कि एक तो आप हर एक के धी बेन को अपनी मा बेटी जा बेन के समान समझो और इसी तरह बेटियों पर भी मुझे जो अपनी समझ है उसके बताता हूं मैं जैसे के जैसे कहते हैं आचार विचार और विवहार ये तीन चीजें इन ही में से उपचती हैं अगर ये अधार है जो गुरू जी बताते हैं कि ये चीजें सेवर नहीं करनी तो तबी इनसान अच्छा खाएगा शुद है ती वो भी अच्छा होगा और जब वहार अच्छा होगा तो अच्छे समाज की सिर्जना होगी तो आज मेरे जो मेरा मानना है समझना है तो समाज में जो इनसान इतना गिर चुका है उसकी प्रविर्ती में इतनी गिरावट आ चुकी है कि उसका इनसान बनना ही मुश्कि दस हजार साल से आप देश सकते हो पहले रिशी मुनी होए राम चंदर जी होए क्रिशन जी होए तो तब भी उन पर अरोप लगे और अरोप और बाद में क्या समाज ने तब उनको नकारा लेकिन जब वो दुनिया से चले गए तो अक्सेप्ट किया तो वो क्या होता है यह सम करते रहते हैं फिर उसको ढूंडते हैं तो फिर वो बात नहीं बन पाती क्योंकि जो भी वक्त का फकीर होता है कहते हैं कि वक्त का डॉक्टर वक्त का फकीर और वक्त की हकूमत उनके पास ताकत होती है तो ऐसी फकीर के पास ताकत होती है क्योंकि जो पहले फकीर आये उनक उन्होंने अपने समय के अनकूल समाज को सुधारा, तब उन्होंनों भी उसको पसंद ने किया, समाज ने उनको अक्सेप्ट ने किया, और ऐसे ही अब है, तो तब बुराई कुछ और धंक से थी, तब उन फकीरों ने वैसे समझाया, अब बुराई कुछ और धंक से है, जैस अपने काम में सफलब ना हो जाएं समाज को सुधार ना दिकि किव उनका विन्हों कहीं ने सबारत होता है। समाज में उन्होंने सर्फ एक उनका लक्ष होता है कि पैसा कमाना उसके लिए चाहे कुछ भी करना पड़ी। पैसे के लिए वो सब कुछ कर सकती है। जरूरेच है सर इस समेसा में बिलकुल बहुत जरूरत है और जो मेरा मानना है मेरी 32 सारी ओमर में मैं यह मैं यह मैं इस डिवैड पर सिद्ध कर सकता हूँ कि मैंने अपनी जिंद्गी में वक्त के अनस्ति का ऐसा संत नहीं देख़ा अपनी बढ़े हो सब्सक्राइब लग है उनकी जो सुदाने की नीती है उसमें एक तरक भी हैं और एक अंदाज भी अलग है और वह जो अंदाज है वह अंदर से तो सब को अच्छा लगता है लेकिन बहार से कहीं न कहीं उनकी जो लोग बुराई के नुमेंदे हैं उनकी इमिज को डामेज करता है वो लोग ये तो समझते हैं के समाज तो बढ़िया होना चाहिए और उनकी सोच ये भी है के हमारे बच्चे नशा नगरें हमारे बच्चे बुराई पर न जाएं लेकिन वो काम ऐसा ही कर रहे होते हैं खुद तो वो कहीं न कहीं अंदर से तो मान रहे होते हैं लेकिन उपर से क्योंकि उनका बिजनस ही ऐसा हो उट पर टिका होता है बुराई पर तो वो थोड़ा सा गुरेज करते हैं और थोड़ा विरोध करते रहते हैं लगाता है पिर न तो वह पहले नमर पर याएगा देश क्योंकि यहां की जो संस्कृति है बहुत उची है और जो सा यहां का वातावर्न है वह बहुत बढ़िया है लेकिन कुछ बुराई के नमाइंदे कहलो यहाराईनिती लो कहलो उनका जो समाज में इतना गंदा जो कर रखा है वो अपनी स् तो उसको सुधारने के लिए कहीं न कहीं बहुत बढ़िया में दिखाया गया जो भी बातें उठाईगी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है सेंट डॉक्टर गुरमीत रामरीम सिंग्जी इंसा वो हैं जो समाज जित के लिए काम करते हैं उनको जूठा बदनाम किया जा रहा है जो लोग नहीं चाते समाज से नशादूरो समाज में ऐसे कारे हों ऐसे होस्पिटल बने लोगों का ऐसी फसिलिटीज मिलें एक ऐसे ए झाल गॉ कि बंदना इंक जुछरो समाज में एक वोगों का दो जो दो लोगों कि अवा से नहीं बने एक करते हैं जो योगों काम में वोगों कि रहा हैं अजह हैं भी जगह झाल झाल